हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल है आप सभी के डियर स्टूडेंट्स। NAVDEEP SIR की फिजिक्स की क्लास में आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। तो देखिए अपने CHAPTER 8 जो चल रहा था उसका आज अपने लास्ट पार्ट करने जा रहे हैं, जो इसके बुक के सभी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हैं, ठीक है। सभी से मतलब जो 60% सिलेबस में हैं अपने, तो वो वाले क्वेश्चन अपने करने जा रहे हैं। 7 पार्ट में ये चैप्टर बिल्कुल क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा अपना। इसके बाद जो बोर्ड के क्वेश्चन है वो आपको थोड़े बहुत बता दूँगा, चलो वो तो कोई बात नहीं, लेकिन चैप्टर अपना आज यहाँ पर 100% कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है बच्चों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों आज की वीडियो एक नई एनर्जी के साथ। तो देखिए बच्चों, <clears throat> पहले है क्वेश्चन नंबर 2, क्योंकि एक नंबर क्वेश्चन आपका जो नया सिलेबस है उसमें नहीं ये शामिल किया हुआ। तो क्वेश्चन नंबर 2 में आपको क्या दिया हुआ है कि किसी स्थान पर पृथ्वी के चुंबकत्व का क्षैतिज घटक आपको दिया हुआ है, नति कोण आपको दिया हुआ है, ऊर्ध्व घटक का मान आपको निकालना है, ठीक है। तो क्षैतिज और ऊर्ध्व यानी बी एच और बी वी, बी वी आपके पास बी साइन थीटा होता है, बी एच आपके पास बी कोस थीटा होता है, ठीक है। और दोनों का अनुपात अपने को पता है किसके बराबर होता है, टेन थीटा के बराबर होता है। तो बी एच आपको दिया हुआ है, थीटा आपको दिया हुआ है, बी वी आपको निकालना है, तो बी वी बटा बी एच टेन थीटा के बराबर होता है, तो बी वी बराबर बी एच टेन थीटा आ जाएगा। अब बी एच का मान आपको दिया हुआ है टेन थीटा इन टेन पैंतालीस, तो इसको एक से गुणा करेंगे अपने, तो ये बन जाएगा पॉइंट फाइव इंटू दस की पावर माइनस चार यही, और या इसको अपने क्या लिखेंगे पा-, पाँच इंटू दस की पावर माइनस पाँच वेबर पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। ये फॉर्मूला आपने, या आप इसको न्यूटन बटा एम्पियर स्क्वायर। अब इन्होंने वेबर पर मीटर स्क्वायर क्यों लिखा, क्योंकि ऊपर भी यही यूनिट थी। और एक चीज़ आप और भी जानते हो कि जो पृथ्वी का, पृथ्वी के लिए जब नति कोण का मान क्या होता है, 45 डिग्री के बराबर होता है, तो तब क्या होता है, जो उसकी ऊर्ध्व और क्षैतिज घटक है वो दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं बच्चों, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3। तो इसमें क्या दिया हुआ रहा आपसे और क्या पूछा है। एक चीज मैं आपको और बता दूँ यहाँ पर, एक मिनट, जो आपका पार्ट नंबर 4 था ये देखो, उसमें मैंने ये वाला रिलेशन करवाया था आपको, ये फॉर्मूला मैंने कहा था यही फॉर्मूला है जो सबसे ज़्यादा काम आएगा। तो इस फॉर्मूले में कोई भी चीज़, कोई भी स्टेप काम आ सकता है कहीं पर भी, ठीक है। तो आपको ये फॉर्मूला सारा आना चाहिए। एक जगह ये काम आएगा, म्यू बरा-, बी बराबर mu zero H plus I वाला काम आएगा, या म्यू माध्यम बराबर म्यू जीरो वन प्लस का आई, या म्यू आर बराबर वन प्लस का आई, तो कोई सा भी स्टेप इसका यूज आ सकता है, ठीक है। तो वो आपको ध्यान रखना है। तो क्वेश्चन नंबर 3 आपके पास देखो क्या है कि 1 सेंटीमीटर स्क्वायर अनुप्रस्थ काट की काट क्षेत्रफल के एक लौह चुंबकीय पदार्थ की छड़ 200 ऑर्स्टेड के चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर 3000 गाउस का चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। पदार्थ की चुंबकशीलता और चुंबकीय प्रवृत्ति। चुंबकशीलता मतलब म्यू आर का मान आपको निकालना है, ठीक है। और जो आपके पास, अ, चुंबकीय प्रवृत्ति मतलब काई का मान, दोनों का ही निकालना आपको।
अब आपको जो जो चीजें दी है वो लिख लो और चिन्ह के रूप में उसे लिखो। अब आपको इसने कहा है कि बाह्य चुंबकीय क्षेत्र 200 ओरस्टेड का चुंबकीय क्षेत्र में उसे रखा है, तो मतलब 200 ओरस्टेड क्या हो गया यहाँ पर, जो बाह्य चुंबकीय क्षेत्र आपने लगाया हुआ है, और 3000 गाउस का चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। ये उत्पन्न होने वाला बी का मान है, जो आप लगाते हो वो एच होता है और जो उत्पन्न होता है वो क्या होता है, बी होता है। तो बी बराबर 3000 गाउस, या इसको टेस्ला में चेंज करो तो ये 10 की पावर माइनस चार टेस्ला, तीन हज़ार गुणा दस की पावर माइनस चार टेस्ला और गाउस में आपको मैंने संबंध बताया हुआ है। और ओरस्टेड एच बराबर 200 ओरस्टेड है, तो इसको अपने क्या करेंगे, एम्पियर पर मीटर में इसको बदलेंगे, ठीक है। तो ओरस्टेड को एम्पियर पर मीटर में कैसे बदलते हैं कि इसको 10 की पावर तीन यानी हजार से गुणा करके और अपॉन में फोर पाई से भाग कर देते हैं। या आप क्या करो, इस क्वेश्चन में इतना उलझो ही मत, क्योंकि आप देखो इसमें सीजीएस यूनिट सारी दी हुई है, तो आप इसको सीजीएस में सॉल्व करो, आपको चेंज करने की जरूरत ही नहीं है। ये गाउस भी सीजीएस है, और स्टेट भी सीजीएस है, सेंटीमीटर स्क्वायर भी सीजीएस है, तो जो रिलेशन आएगा वो अपने पास सीजीएस में ही आ जाएगा। और आपको पता है वैसे भी म्यू आर और जो काई होता है इनकी कोई यूनिट नहीं होती है, ये क्या है, मात्रकहीन राशि है, तो इनका कोई मात्रक ही नहीं होता, तो इनको इस ऐसे ही पड़ा रहने दो आप। तो अब म्यू आर बराबर म्यू बटा म्यू जीरो होता है, ठीक है। आपको पता है जो चुंबकशीलता होती है म्यू आर आपेक्षिक चुंबकशीलता, वो ऊपर तो निर्वा माध्यम वाली और नीचे निर्वात वाली। अब आपको पता है माध्यम की जो होती है वो बी बटा एच के बराबर होती है, तो अब बी म्यू जीरो और एच तीनों के मान अपने को पता है, बी का मान तीन हजार है, ठीक है, इसको साथ में मत लगाओ आप, और म्यू जीरो का मान फोर पाई इंटू दस की पावर माइनस सात और एच का मान आपके पास कितना है, दो सौ है। तो जब आप इसको क्या करोगे, आ, सारे को कैंसिल आउट करोगे इसको, तो आपके पास कितना आ जाएगा, ये पंद्रह के बराबर आ जाएगा, ठीक है ना, पंद्रह के बराबर ये आ जाएगा। और फिर आप इसको देखो कैसे इसको सॉल्व करोगे आगे, तो आपके पास ये म्यू आर का मान पंद्रह आ गया, तो काई बराबर म्यू आर माइनस वन होता है, तो पंद्रह माइनस एक चौदह इसका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगर किसी बच्चे को नहीं भी समझ आता तो एक चीज मैं कर सकता हूँ, देखो दोबारा वीडियो तो क्या है इस पर मैं टेलीग्राम चैनल पर आपको इसका सॉल्व करके भेज सकता हूँ, ठीक है। अगर किसी बच्चे को नहीं समझ आता तो आप मुझे वहाँ पर मैसेज करके बता सकते हो, और मुझे उम्मीद है आपको समझ आ ही जाएगा, इतने इंटेलिजेंट बच्चे हो आप। अब क्वेश्चन नंबर फोर में आपको क्या दिया हुआ है कि लोहे के किसी नमूने के लिए निम्न संबंध है, म्यू बराबर ही है लोहे के लिए, तो एच का वो मान ज्ञात करो जो एक टेस्ला का चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करे। तो अपने को इस एच का मान ज्ञात करना है जो क्या करे, बी का मान कितना हो उसके लिए एक टेस्ला हो, ठीक है। ये एच का मान निकालना आपको। तो अब आप देखो बी का मान आपको एक टेस्ला, टेस्ला यानी वेबर पर मीटर स्क्वायर, और म्यू का मान आपको ये दिया हुआ है। तो अपने क्या करते हैं, ये एच का क्या करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं यहाँ पर, तो एच एलसीएम आएगा तो ये इधर गुणा हो जाएगा, तो बारह गुणा दस की पावर माइनस चार के साथ एच का क्या हो जाएगा, गुणा।
अब देखो इस नीचे वाले एच को इधर वाले म्यू के साथ क्या कर दो, गुणा कर दो तो म्यू एच बराबर पॉइंट चार प्लस बारह गुणा दस की पावर माइनस चार एच। और अब आपको पता है कि बी बराबर म्यू एच होता है तो इस म्यू एच जो इस साइड बना है, ये वाला म्यू एच, इसको अपने क्या लिख सकते हैं, बी बराबर ये लिख सकते हैं। अब आप देखो इसको सॉल्व करना चाहो तो बी का मान तो एक है, ठीक है, तो बी का मान एक है तो ये पॉइंट चार जब इधर आएगा तो इधर क्या बचेगा, पॉइंट छह बचेगा, और पॉइंट छह के बटा में क्या आ जाएगा, ये बारह गुणा दस की पावर माइनस चार आ जाएगा, बारह गुणा दस की पावर माइनस चार। और जब आप इस पॉइंट को हटाओगे तो नीचे दस लग जाएगा, ठीक है, और जब आप इसको काटोगे तो ये एक बटा दो यानी पॉइंट पाँच, और ये दस की पावर माइनस चार है, दस है, ऊपर जाके दस की पावर क्या बन जाएगा, तीन बन जाएगा। तो पॉइंट पाँच को दस की पावर तीन से गुणा करोगे तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, पाँच सौ आ जाएगा। तो पाँच सौ एम्पियर पर मीटर आपके पास क्या आ गया, एच का मान आ गया। समझ आई बात। फिर क्वेश्चन नंबर पाँच आता है, तो इसमें आपको क्या दिया हुआ है कि <clears throat> दो गुणा दस की पावर तीन एम्पियर पर मीटर। अब अगर किसी बच्चे को चुंबकीय क्षेत्र और चुंबकन क्षेत्र बी और एच में नहीं पता लगता तो आप इसके मात्रक से पता लगा सकते हो। एच का जो मात्रक होता है वो होता है एम्पियर बटा मीटर, ठीक है, और बी का मात्रक क्या होता है, टेस्ला होता है, या आपको यहाँ पर वेबर पर मीटर स्क्वायर देखने को मिल सकता है। तो ये मात्रकों में फर्क पता करके आप क्या कर सकते हो, पता लगा सकते हो भी आपको क्वेश्चन में दिया गया है, डायरेक्टली नहीं पता लगता। तो छड़ की आपेक्षिक पारगम्यता, आपेक्षिक पारगम्यता मतलब म्यू आर का मान निकालना आपको, आपको बी और एच दिया हुआ है, तो एच का मान दिया है, बी का मान दिया है, म्यू आर आपको निकालना, तो म्यू आर बराबर म्यू बटा म्यू जीरो होता है, और ऊपर वाला जो म्यू माध्यम होता है, ये म्यू माध्यम है, ये बी बटा एच के बराबर होता है, तो बी बटा म्यू जीरो एच, तो बी का मान आठ पाई टेस्ला दिया हुआ है यहाँ पर, आठ पाई बटे में फोर पाई इंटू दस की पावर माइनस सात, और ये दो गुणा दस की पावर कितना आ गया, तीन आ गया, तो म्यू आर का मान यहाँ पर दस की पावर चार बचेगा, ठीक है, क्योंकि देखो फोर पाई से एट पाई कैंसिल, दो आ गया, दो से दो कैंसिल, तो जब ये ऊपर जाएगा तो तब क्या बन जाएगा ऊपर जाकर, ये माइनस सात है और ये तीन है, तो ये दस की पावर क्या बनेगा, चार बचेगा। तो ये आपके पास म्यू आर का मान है। फिर आता है क्वेश्चन नंबर छः, तो क्वेश्चन नंबर छः में आपको देखो क्या दिया हुआ है, हालाँकि ये चैप्टर बहुत सारा काट दिया गया है इसमें से, लेकिन फिर भी जो इसके न्यूमेरिकल हैं वो नहीं कटे, ठीक है, वो आपके ज़्यादातर जो सिक्सटी परसेंट सिलेबस है उसी में से है न्यूमेरिकल। तो 30 सेंटीमीटर स्क्वायर आयतन के चुंबकीय पदार्थ को पांच अर्स्टेड चुंबकीय क्षेत्र में रखा गया है, तो इससे जो उत्पन्न चुंबकीय आघूर्ण है इतना है, तो चुंबकीय प्रेरण का मान ज्ञात करो। प्रेरण क्या होता है कि जो उसमें चुंबकीय क्षेत्र प्रेरित होता है, तो उसको बी से ही लिखते हैं अपने बी आई, तो वही बी अपने को ज्ञात करना है भी उसके अंदर कितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो रहा है। अब चुंबकीय प्रेरण यहाँ पर अपने को नहीं, शब्द ये नया है यहाँ पर वर्ड चुंबकीय प्रेरण, तो प्रेरण का मतलब जो प्रेरित हुआ, और प्रेरित क्या होता है, चुंबकीय क्षेत्र प्रेरित होता है जब अपने किसी चुंबकीय पदार्थ को किसी चुंबकन क्षेत्र में रखते हैं। तो अब इसमें भी आपको यूनिट जो दी हुई है वो किसमें दी हुई है, सी ये दोनों तो चलो सीजीएस में दे दी, लेकिन ये यहाँ पर इन्होंने एसआई यूनिट दे दी। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एसआई यूनिट में इसको चेंज करना पड़ेगा। तो वी का मान 30 सेंटीमीटर क्यूब है तो 30 गुणा दस की पावर माइनस छः मीटर क्यूब, क्योंकि एक मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, 10 की पावर माइनस दो से भाग देना पड़ता है। और एच पाँच और स्टेड और एक और स्टेड आपको पता है 80 न्यूटन पर मीटर के बराबर होता है, तो पाँच गुणा अस्सी बराबर चार सौ एम्पियर पर मीटर। अब म्यू एम का मान दिया हुआ है चुंबकीय आघूर्ण छह metre ampere into metre square, और आपको निकालना है बी का मान, ठीक है। तो अब आप ये फॉर्मूला देखो, बी बराबर mu zero I plus H होता है। अब आप ये कहोगे कि सर ये फॉर्मूला कौन सा आ गया, तो आप ये वाला कि mu zero I plus H, और इस आई का मान, आई क्या होता है, जो चुंबकन तीव्रता होती है स्टार्टिंग वाली चुंबकन तीव्रता, और इसको मैंने कहा था इकाई आयतन में उत्पन्न चुंबकीय आघूर्ण, उसको अपने चुंबकन तीव्रता बोल देते हैं, यानी एम बटा वी इसका मान होता है। तो एम बटा वी, क्योंकि आपको जो यहाँ पर क्वेश्चन में दे रखा है वो एम का मान दे रखा है और ये वी का, आई का मान नहीं दिया। तो इस तरह से आपको रिलेट करना होता है एक दूसरे से, आपको फॉर्मूले का रिलेशन पता होना चाहिए भी ये इससे बनता है, ये इससे बनता है, ये इससे, फिर न्यूमेरिकल आसान हो जाते हैं। तो बी बराबर म्यू जीरो एम बटा वी प्लस एच। अब आप इसमें देखो कि आपको सारी राशियों के मान पता है, म्यू जीरो का मान पता है, एम और वी क्वेश्चन में दिए हुए हैं, एच आपको दिया है, लेकिन आपने फॉर्मूला तो वही लगाया जो आपके पास अवेलेबल था, उसको बस थोड़ा सा चेंज किया, ठीक है। तो अब इसको फोर पाई गुणा दस की पावर माइनस सात हो गया और ब्रैकेट में हो गया छः बटा तीस गुणा दस की पावर माइनस छः और प्लस में चार सौ, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे अपने, कि आप क्या करो यहाँ पर इसको जब काटोगे तो ये वाला क्या आ जाएगा कि देखो छः पाँच तीस, ठीक है, पाँच आ गया, एक बटा पाँच आ गया, एक बटा पाँच कितना होता है पॉइंट दो, तो पॉइंट दो इंटू में क्या आ गया दस की पावर छः आ गया यहाँ पर, या इसको पॉइंट दो को अपने दो गुणा दस की पावर पाँच लिख सकते हैं और प्लस में चार सौ, ठीक है। तो अब इसको क्या करो, दो गुणा दस की पावर पाँच मतलब बीस हजार हो गया, दस की पावर पाँच है तो मतलब ये दो लाख हो गया, और ये चार सौ इसमें और ऐड हो गया, तो ये क्या हो गया दो सौ चार सौ, आप इसको ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। अब इसको आप क्या करो, फोर पाई का मान आपको बारह पॉइंट छप्पन इंटू दस की पावर माइनस सात है, तो इससे आप क्या कर दो, इसको गुणा कर दो, तो जब आप गुणा करोगे तो ये आपके पास लास्ट में आंसर आ जाएगा। अब आप कहोगे कि सर ये वाले जो यहाँ पर है जब इसको 12 से गुणा करेंगे तो लगभग बारह दूना चौबीस होते हैं, तो ये पॉइंट पच्चीस आ रहा है, तो पच्चीस बारह पच्चीस और उसके बाद कुछ जीरोएं आएंगी या कुछ और अंक आएंगे, और ये दस की पावर माइनस सात है, तो ये सारा जो दस की पावर माइनस सात है ये सारे से भाग होके ये पॉइंट पच्चीस बचेगा लास्ट में। ये आप सॉल्व कर लेना कैलकुलेशन करके, ठीक है।
फिर क्वेश्चन नंबर सात और ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, ठीक है, बहुत दिमाग वाला क्वेश्चन है कि लौह चुंबकीय पदार्थ के नमूने का द्रव्यमान पॉइंट छह किलोग्राम तथा घनत्व इतना है, यदि 50 हर्ट्ज आवृत्ति वाले प्रत्यावर्ती चुंबकन क्षेत्र में शैथिल्य लूप का क्षेत्रफल इतना हो तो प्रति सेकंड शिथिल्य हानि ज्ञात करो। Q बराबर वी ए एन, आपके दिमाग में आना चाहिए। V यहाँ पर क्या था, आयतन, A यहाँ पर लूप का क्षेत्रफल, N यहाँ पर आवृत्ति, आवृत्ति हर्ट्ज में होती है, दी हुई है, एक क्षेत्रफल होता है दिया हुआ है, V आपको क्या है, V नहीं दिया हुआ। अब V की जगह पे आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पर द्रव्यमान और आयतन दिया हुआ है, हाँ सॉरी द्रव्यमान और उसका घनत्व दिया हुआ है। तो आपको पता है V बराबर क्या होता है, द्रव्यमान बटा में घनत्व होता है, ठीक है, क्यों घनत्व बराबर रो बराबर m अपॉन we होता है, तो V बराबर m अपॉन रो, तो उससे आप V का मान निकाल लो इस वाले फॉर्मूले से, क्योंकि आपको m और रो दिए हुए हैं। फिर आप इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करो और ये लास्ट आपके पास क्या आ जाएगा आंसर। कैलकुलेशन इसकी आप खुद कर सकते हो, बिल्कुल आसान सी है। अब नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आठ है, तो वो आपको क्या दिया हुआ है कि एक लौह चुंबकीय पदार्थ के लिए क्यूरी ताप 300 केल्विन है, यदि 450 केल्विन ताप पर इसकी चुंबकीय प्रवृत्ति पॉइंट छह हो तो क्यूरी नियतांक ज्ञात करो। अब आप देखो क्यूरी ताप टी सी का मान दिया हुआ है, एक ताप और दिया हुआ है जिसको अपने टी से लिख सकते हैं, और चुंबकीय प्रवृत्ति आपको पता है क्या होती है, काई, ठीक है। तो अब आपको पता है क्यूरी का सूत्र काई एम बराबर C upon T minus T C. अब आपको काई दिया हुआ है, टी दिया हुआ है, टी सी दिया हुआ है, सी आपको निकालना है, तो सी आप फॉर्मूले में रखो तो इसमें क्या आ जाएगा पॉइंट छः ब्रैकेट में चार सौ पचास माइनस तीन सौ, तो पॉइंट छः इंटू एक सौ पचास मतलब नब्बे कैल्विन क्या आ गया इसका आंसर आ गया। समझ आई बात। अब ये क्वेश्चन नंबर नौ आई, यहाँ पर मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लगा लो इस चैप्टर का, काफी यानी इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए, आज से पेपर में आने के चांस है कि एक अणुचुंबकीय पदार्थ के लिए 120 केल्विन पर चुंबकीय प्रवृत्ति पॉइंट साठ है, 120 केल्विन पर कितनी है, पॉइंट साठ है, तो 27 डिग्री सेल्सियस पर इसका मान ज्ञात करो। तो अब ऊपर तो केल्विन में दे दिया और नीचे आपको सेंटीग्रेड में, तो इसको चेंज करना पड़ेगा आपको। तो ऊपर वाले को चेंज करोगे केल्विन वालों को तो वो तो क्या आ जाएगा, नेगेटिव आ जाएगा, लेकिन नीचे वाले को आप केल्विन में चेंज करोगे तो पॉजिटिव रहेगा। तो ये आपको यहाँ पर दिमाग लगाना पड़ेगा कि कैसे करें। और यहाँ पर क्यूरी का नियम लगेगा क्योंकि आपको ताप दिया हुआ और उसके लिए चुंबकीय प्रवृत्ति, तो टी वन एक सौ बीस केल्विन है, टी टू यहाँ पर सत्ताईस प्लस दो सौ तैंतीस यानी तीन सौ केल्विन, काई एम वन का मान आपको पॉइंट साठ दिया है, काई एम टू का मान आपको निकालना है, तो chi M one C upon T one और उसके लिए सी अपॉन टी टू, ठीक है, क्योंकि एक ही पदार्थ है, एक ही पदार्थ के लिए दो तापों पर पूछा हुआ है, तो तभी सी का मान चेंज नहीं हुआ क्योंकि ये पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करता है। तो जब अपने इस काई एम वन और काई एम टू को आपस में भाग देते हैं तो सी से सी कैंसिल, तो टी वन बटा टी टू बनता है। और काई एम टू का मान आपको निकालना है तो एक सौ बीस बटा तीन सौ गुणा पॉइंट साठ, तो ये क्या आ जाएगा यहाँ पर पॉइंट चौबीस इसका आंसर आ जाएगा बच्चों, ठीक है।
फिर आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में कि चार सेंटीमीटर स्क्वायर अनुप्रस्थ काट वाले लोहे की छड़ दस गुणा तीन, दस की पावर तीन एम्पियर पर मीटर के चुंबकन क्षेत्र के समांतर। अब आप मुझे ये बताओ, पहला तो क्षेत्रफल हो गया ए, दूसरा क्या हो गया एम्पियर पर मीटर है तो चुंबकन क्षेत्र यानी एच का मान। अब इससे गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स फाई आपको दिया हुआ है, तो इस पदार्थ की पारगम्यता, आपेक्षिक पारगम्यता और चुंबकीय प्रवृत्ति का मान ज्ञात करो, ठीक है। तो अब आप क्या करो, इसमें चुंबकीय फ्लक्स आपको ये चीज नहीं आई हुई है और ये चीज आपके चैप्टर नंबर नाइन में आएगी, तो वहाँ आप इसको समझ सकते हो इसका फॉर्मूला, लेकिन यहाँ आपको इसका फॉर्मूला डायरेक्ट याद ही रखना पड़ेगा। ए दिया हुआ है, एच आपको दिया, फाई आपको दिया हुआ है, म्यू, म्यू आर और काई तीनों ही निकालने हैं। तो फाई बराबर बी, बी इंटू ए होता है, ये फॉर्मूला होता है फ्लक्स का, ठीक है। जैसे ई इंटू एस होता था ना वहां पे जो चुंबकीय क्षेत्र थे, तो बिल्कुल वैसा ही वहां यहाँ पर बी इंटू ए, बी की जगह ई और ए की जगह वहां पर एस होता था, होता क्षेत्रफल ही था। तो बी का मान निकाल लो, फ्लक्स का मान किसके लिए दिया हुआ है, बी का, तो बी का मान यहाँ पर एक वेबर पर मीटर स्क्वायर या एक टेस्ला आ जाएगा। अब म्यू बराबर बी बटा एच होता है, तो बी बटा एच का मान आपको दस की पावर तीन दिया, तो ये दस की पावर माइनस तीन आ गया म्यू का मान आपके पास। और ये क्या आ जाएगा, म्यू आर जो होगा वो म्यू आर आपके पास म्यू बटा म्यू जीरो, तो म्यू का मान आपको पता ही है ऊपर दस की पावर माइनस तीन आया, म्यू जीरो का मान फोर पाई इंटू दस की पावर माइनस सात, तो म्यू आर का मान क्या आएगा यहाँ पर देखो, इसको सॉल्व इन्होंने कैसे किया हुआ है, ये पावर को ऊपर ले जाओ तो ये दस की पावर चार बचा और नीचे चार बटा तीन पॉइंट चौदह, तो ये बारह पॉइंट छप्पन। अब आप क्या करो, दस हजार को बारह पॉइंट छप्पन से भाग दे दो, ठीक है, बारह पॉइंट छप्पन से इसको भाग दे दो, या आप क्या करोगे इस छह को छोड़ दो, पॉइंट हटा दो, ऊपर एक जीरो लगा दो और पच्चीस से काट दो इसको, ठीक है, पच्चीस से काट दो तो लगभग क्या आ जाएगा, एक सौ यहाँ पर आठ सौ आ जाएगा, ऐसे आ सकता है। लेकिन अगर आपको एग्जैक्ट आंसर निकालना है तो इसको बारह पॉइंट छप्पन से भाग तो सात सौ छियानवे आ गया। अब काई एम क्या होता है, म्यू आर माइनस वन, तो सात सौ छियानवे माइनस एक सात सौ पचानवे काई एम का। तो ये आपके क्या थे बच्चों क्वेश्चन थे। अब इसके अलावा जो क्वेश्चन रह गए हैं वो आपके जो अब वाला सिलेबस है उसमें ऐड नहीं है, तो आपको इतने क्वेश्चन एक बार करने हैं। यहाँ पर आपका ये चैप्टर हो जाता है सौ परसेंट कंप्लीट। तो मिलते हैं अब अपने इसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में, वो इंग्लिश और हिंदी मीडियम को कंबाइन ही करवाऊंगा मैं, और उसके बाद अपने चैप्टर नंबर सिक्सटीन करते हैं स्टार्ट। तो आज की वीडियो में बच्चों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day प्यारे बच्चों।